कि मैंने बनारस मूवी देखी और यह बहुत ही अच्छी है बस दो मिनट थोड़ा सा लेट हो गई थी पोशने में तो मैं बिगिनिंग उसका नहीं देख पाई लेकिन वो मिस कर गई मुझे असा लग रहा है कि थोड़ा सा मिस हो गया है जहां तक मैंने अधी देखी है बहुत ही अच्छी मूवी है और यह फैमिली के साथ भी देखने वाली मूवी है जो आफ वैमिली के साथ भी जाकर कर देख सकते हो और पुरा इस बनारस पूरा दिखायग Chuck. बहुत ही अच्छी तरीके से- बहुत ही बढ़िया विक्चर है बह और सोशल मेडिया पर पोस्ट कर देता है और वो शिर्ष वाइरल हो जाती है उसके मज़े से एक लड़की की जिंदेगी बहुत जादा डिश्रब हो जाती है फिर वो जाता है बाद में बनारस पूरा अको धूणता है अब अब भी मैंने भी की है बनारस में और रसेंट में पंदरा थारीक और फिर जाने वाली हूं, मतलब बनारस में शुट करने के लिए एक नई फिल्म है, तो आप लोग देखिये, सबसे पहले आप लोग जाके बनारस मूवी देखिये, जो की बहुत ही, इमोशन है, ड्रामा है और बहुत ही लव स्टोरी बहुत अच्छी है गाने की बात करें तो हजो गाने काफी इंपोर्टन्ट है लिकिन इसमें जो गाने है न वो ऐसे नहीं है कि बहुत जादा डांस स्टप है यह वो बट एक गाना है जो अपने दोस्तों के साथ उसने ने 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 पाटी सौंग है और उसके बाद लड़की के साथ जो रोमांस वाला सौंग है लव इट पाफ करे स्टार की तो पाँच में से कितना स्टार देना चाहूंगी कि बहुत अच्छी लगी मुचे मुझे थांक यह सो मच अच्छी लगी है अच्छी मुवी है शंजो के यहां बेठे बनारस देख लिया है बहुत बढ़िया लगा बहुत बढ़िया लगा बहुत बढ़िया लगा अच्छी मुवी है अच्छी मुवी है देखो बहुत अच्छी मुवी है देखो बहुत अच्छी मुवी फेमिली पिक्चर है मजा आएगा और मेसेज है इसमें बहुत बढ़िया मेसेज है यंग स्टर के लिए अब अभी अभी मुवी दिन क्या रही हो बनारास क्या क्या चाहिए बनारास अच्छी है और कुछ सस्पेंस उसमें आड़ेड है और हीरो की जो हीरो है उसने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है और गाने भी बहुत अच्छे है अच्छे है सौंग्स लेकिन मुझे अच्छे लगे लेकिन वेको थोड़ा एक्चली हिंदी मुवी नहीं है ना थोड़ा वो लिप सिंग थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था बाक्या अच्छी पोगी है स्टास अच्छत अच्छे है अच्छे हैं थोड़ा था थोड़ा द fascist पर्ण स्टासल अच्छा था वी चुड़ा था लाज़्ा स्टासे क्षड फहार और अच्छ पॉखर्स देिटी मुवी ओ रहा दा्टानाट मोवी बहुत अमेजिंग थी, चारेक्टर्स भी बहुत अच्छे थे, शस्पेंज भी बहुत अच्छा था, और बहुत मज़ा था किस तरह की स्टोरी तो बदाना चाहता था? लव स्टोरी थी और सस्पेंज था गाने की बात करें, जो सांग था? सॉंग्स अमेजिंग थे, एक महा के उपर गाना था, विच वस रियली अमेजिंग, तो गाने बदमस था बनारस का लोकेशन था उपर काफी कीच? मुझे वो रिवर अच्छा लगा बेसिकली और उसके साथ टेंपल्स और जो इतने भी लोकेशन से बहुत अमेजिंग थे साल की बात करें तो पाच में से की तरशा दे रहा था? फाई आउट उट फाइव थाइव थाइंक यू अब अभी अभी बनारस दिखके आ रहे हो कैसी लगी आपको इस लिचर क्या बनारस मुझे बहुत बढ़िया लगी है फर्स क्लास फिल्म है काफी एक सस्पेंस भी दिखाया था एक टाइम ट्रेवलर के बारे में दिखाया कहानी और लवी स्टोरी बहुत प्यारी है लोकेशन बहुत प्यारी है शूट बहुत अच्छा किया है एक पर बात करें चैनल लग से लगा है हीरो और हीरो इन दोनों का बेस्ट लगा मुझे बहुत प्यारे लगे एक कपल और मुझे गाने काने गाने कारे लगे लोके लिए सौंग भी अच्छा है इसमें अभी लास्ट मीज़ गाना चल रहा हो भी अच्छा लग्रा है यूंग पांच मीसे कितना स्टार देना चाहूंगा ज़ा है फलाल बहुत अच्छी फिल्म है सिरिस्वी या धिर शुपब मोगी जस ऑसलम मोगी एंद जो एसमें ताइम जान का जो पैक्टर दिखाया है एच एज तोडली डिफरेंट और इच एन अभरेम दिखने जाये और बनारस की गाट के बारे में जो बताया बहुत किलेरली शोगोगी है और बहुत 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 बार बार जो ताइम चेंज हो रहा था हम लोग भी काभी कंफिज हो रहत है और एक दम त्रिलिंग च्पण की बात करें आप पर वीजिक अच्छा था है और आच्छा भी था और अच्छा भी था ताइब अच्छा भी था नेंग जो कॉंसेप्ट लिया है टाइम लैप पे अमेजिंग यानि बनारस और ये मूवी लेकिन सच्छी में जो अपने पाप किये हुए है या कुछ भी है लाइक जो अपोलोजी का उसने कॉंसेप किया है और उतके बाद जो मूवी का सेकेंड हाफ अमेजिंग है जो टाइमलैप पे हीरो हीरोईं के लिए है अमेजिंग आफ दन दी अक्टिंग अलसो वेरी फैबलस गाने के बाद करें जो से कैसे लिए साउंड एक्टम ऐसे लग रहा था कि बस हम लोग देखते जाए अरे नेक्स क्या होगा मूवी पिच्चराइजिसिन सॉंग एवरीधिंग वेरी ब्यूटिफुली का रिसेफ अरे यूटिफुली की साउंड यूटिफ लिया है जो आजकल की मूवी में हो यह नहीं रहा है तो वह वेब सीरीज वाला कॉंशेप एना यह मूवी में डाला हुआ है एक्टम पकड़के रखा हुआ है ओड्यान्स को और डेफिनेटली फाय उट आफ फाय काफी खुछ लग रहे हो बनारस देखे आरे हैं कैसी लगी अपनारस मुवी के बार में एक वर्ड बोलूगा पैन इडिया इस मुवी की कॉंसेप्ट अच्छी है आपके बात करें तो जिस तरीके से सीड और इनकी हिरोईन जो है सोनल में दोनों की जो लब स्टोरी बताई है बहुत अच्छे तरीके से बताई है बीच-बीच में मुवी थोड़ी से ही लगती है सीलो है बट मुवी को प पूरी मुवी बनारेस में सूट किया दोनों की लब स्टोरी काफी अच्छी लेकिन जिसे ही इंटर्वल होता है वहां पर जो ट्यूष्ट आती है न वाइक मतलब कि आप सिकेंड आपके लिए रूकी जाओगे यार आप इतने अच्छी ट्यूष्ट पर इंटर्वल हुआ तो वह सौट की मुवी नहीं कहलाती है मैं इस मुवी को दूँगा फॉर इस्टार आप इसको शेर कीजिए और लाइक कीजिए और साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जी हां ऐसे ही नई वीडियो के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए आपसे आलवीदा लेते हैं भारत माता की चैवंदे मातरम जाहिं दोस्तों